कनया जो है वो आधा थीता राधा बटेर रहा गया है ना भुमियार के ही नेता बन पाएंगे और ना ही पिछडों के ही रहा पाएंगे क्या इन दो विधान सभास सीटों पर चुनाओ के बाद कनया ब्यार में टिकेंगे आप किसी बड़े युद्ध में जा रहे हैं और आपका एक सहयोगी जो है आपके ही खिलाफ बगावत कर दे गिरासिंग अगर लीड लेते हैं तो उसमें बहुत बड़ा बैक सेपोर्ट देस्विका था तन्वीर हजन को खड़ा किया गया और कनया चार लाग बूटों से हार है अगर कॉंग्रेस की सत्ता आती है तो खूद को वह से किस्ट माभू की जगा देख रहे हैं मतलब मुक्यमंत्री के जगा देख रहे हैं कर रहे हैं बिहार के लिए लड़ते हैं भाले वह कुछ समय नहीं रहे वो अलग बात है लेकिन यहां पर उनकी एक पहचान है उनके फॉलोवर है उनका अपना एक पिताजी का दोरा ही है दिया ही सिद्यान्त है जिसको आज सको फॉलो कर रहे हैं वो यही बोल रहे थे कि हम जब वोट देने जाते हैं तो हमें ना सड़क दिखता है ना विकास दिखता है ना विद्याले दिखता हमें लालो जी का चेरा ये केवल जो हैं बस बोलने वाले हैं बोलने के अलावा कुछ नहीं कर सकते हैं जेनिव में भी बोल के सद्यक्ष बने उसके बाद भी बोल के सिर्फ जो है ये देश विरोधी काम कियें बेटी और वोट लोग अपने जात वाले को ही देता है लोग नमस्कार दे इंडिया टॉप देख रहे हैं आप दो सीटो पर उपचुनाव है लेकिन ऐसा लग रहा है कि देश और बिहार में बड़े चुनाव की घोसना हो चुकी है लगतार सभी पार्टियां अपने तरकस की वो तीर निकाल कर चला रही है जो उनकी आखडी तीर है कॉं में उनको बिहार बुलाया है दो नेता गुजरात से आये हैं और एक बिहार के ही नेता थे जो बाहर में थे उनको भी बिहार लाया गया है और कल से चुनाव परचार सुरू होगा आज का जो कॉंग्रेस कार्याले का माहौल था वो काफी कॉंग्रेस कार्ज करताओं के सो किया है उससे आने वाले भविश में Congress की इस्थिती क्या रहेगी kunt कीस तरीके से देखते हैं आज आपने बताया कि Congress के लिए काफी जोस वाला दिन था और दिन होगा भी क्योंकि युवा नेताओं को जोड़ा है उन्हों गुजरात के दो और कनहिया जो हैं वो सामिल हुए और कनहिया का जो है एक कहें तो इनकी आने से जो है कॉंग्रेस को एक आवाज मिल गई है क्योंकि कनहिया को सुनने बाले देश में बहुत लोग हैं अलग बात है कि वोट कितना वो तबदिल कराएंगे ये सबसे उते चुनाओं में पता चलेगा और जिगनेश और जो हार्दिक पटेल ये दोनों भी आये थे और जिस तरह इन्होंने कमिटमेंट किया कि हमको कॉंग्रेस को फिर से अस्थापित करना है राहूल गांदी को पर पर प्रकाश डालेंगे क्योंकि वो इस पीसी में थे वो तो हमारे साथ उदिप्त आर्यान भी थे उस पीसी में और क्या कुछ नजारा वहां था और किस तरीके से ये कार्जक्रम चला ये सारी बातें हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं और खासकर राजत पर जो है उस पर प्रकाश डालने की कोशिश करते हैं राजत पर असर क्या होगा पहली प्रतिक्रिया राजत की आ चुकी है मनोज जाने अभी कुछी देर पहले अपना प्रतिक्रिया दिया है मनोज जारा सबसांसद हैं राजत से उन्होंने कनहिया को पढ़ा लिखा लठायत बताया है और स कौन सननेता है कॉंग्रेस में जो जॉइन कर लिया जो काता है कि सीना ठोक क्या हम बदला लेंगे राजत से और सनी आप भी वहां पर मौझूत हैं आप देख रहे थे कि जितने भी राजत के बड़े नेता छोटे नेता मदन मोहन जाह हो भागल प्रविधाय का जीत शर्मा हो या फिर भग चरंदासो जितने भी लोग थे सभी के सभी टार्गेट कर रहे थे किसको बीजेपी को नहीं बीजेपी को टार्गेट नहीं किया गया है आज आज सभी के तीर का जो निसाना था वो सभी लोग तेजश्वी आदब पर लगा रहे थे सीधा उनका आरोप था कि तेस्वी आदम ने उन्हें दोखा दिया राजत जो है लालू प्रसादी आदम जो है रावडी देवी जो है तमाम जो राजत के कार करता है वे सभी को डर है कनहया से और इन सब के बीज़ देखिए एक बात आप तो चुकियों अलाइब कर रहे थे और मैं लगतार सदाकता से जो वहां पर सपूर्टर्स पहुंचे थे कनहया कुमार के सबसे बात चीच कर रहा था उनका नाम नहीं मैं जानना चाहरा था कि वह किस वर्ग के लोग है कि समाज से आए हैं तो 80% जो युवा वहां पर जुड़े हुए थे वह सभी भूमिहार समाज के थे सभी भूमिहार कनहया कुमार जिगनेश और साथ साथ हार्विक पटेल तीनों पहुंचेंगे तो आज का जो पीसी था आज का पीसी नहीं कह सकते हैं संबोधन कर रहे थे कनहया कुमार सब्सक्राइब कर रहे थे अपने पेज पर और चैनल्स पर सीधे तरीके से नितिश्वी अदव को टा कर नेता बताया संबोधन करते हैं हार्दिक पटेल जिगनेश और कनहया अगरे 20-30 मिनट का भासन था कहीं पर भी नितिश्कुमार का नाम नहीं आता है बिहार की बात करते हैं भगवान भुद्ध की ज्यान की बात करते हैं महात्मा गांधी पोरबंदर से आते हैं चम पार का कोई चांस नहीं दिख रहा है चालीस लोग सभास सीटों पर दोजार चौविस में के लिए चुनाव लड़ने की बात चल रही है कनहया कुमार अब पूरी तरह आक्टिव होकल तो रहे हैं सुरू से अब बिहार में अक्टिव हो गया है लेकिन लेकिन जो सवाल बनता है कि क्या इन दो विधान सभास सीटों पर चुनाओ के बाद कनहया बीयार में टिकेंगे ? सबसे बड़ा सवाल दूसरा अगर टेकेंगे तो चया 3.4 सालों में अगर हम भूमिहार समाज की बात करें तो तो क्या भूमिहार के जू यवाँ है उनको अपने तरफ अट्रैक कर प पते लोनों ने जय भीम का नारा भी लगाया तो कहीं ना कहीं बैक्वर्ट समाज का वोट अगर घीचते है कॉंग्रेश अपनी तरफ लाता है का नहीं का मार्फत से तो नुक्सान किसका तेजस्पी आदव का बुमिहार अट्रैक्ट होंगे या नहीं होंगे यह बहुत दू रहा है मेरे नजर से वह बैक्वर्ट समाज जो है जो दलीद समाज है जो जिसको लोग सोचित समाज कहते हैं वह समाज का वोट कनया अगर काटेंगे तो बड़ा नुक्सान होका तेजस्पी को और सन्य आप मानिये यह मत मानिये तेजस्पी आदव को हमने लोग सभा का रहे थे तो कनहिया अगर कह भी रहे थे तो गलत नहीं कह रहे थे कॉंग्रेश की अबात छोड़ देते हैं हम अजी तरवा के बात छोड़ देते हैं आँगा की लेकिन अब ऐसे में वोट किधा ट्रांसवर होता है और कितना वोट ट्रांसवर करवा पाते हैं कनहिया इस दो विधान सवा सीटों में यह देखना दिल चास्प हो तो कनहिया कुमार के उपर राजद के मनोज जह करी अक्सन आया है अब मनोज जह की बोलने की सहली आप सभी लोग जानते हैं और कनहिया की बोलने की सहली चलते हैं सहयोगी के पास क्या लगता है मनोज जह को राजद ने आगे किया है कनहिया को बैक फूर पर भेजने के लिए क्या रणनीती है जे देखिए कनहिया जो है वो प्रॉब्लेम तो भी है ही सबसे बड़ा बात है कि जो इनका सहयोगी होता था इतने अहम जो चुनाओं है जो कि राज़त के दोरा कहा जा रहा है उस समय वो आपका दुस्मन हो जाए ये तो एक ऐसा चीज हुआ कि आप किसी ब पताया और जैसा मैंने सुना उनके संबोधन में तो भाज़पा को हराना है इंडिये को हराना है ये तो उनका टैर्गेट है लेकिन प्राथमी कभी है आरजेडी को सबक सिखाना देखिए आरजेडी को दो तीन तरह सबक्सिना जरूए एक तो है कि उन्होंने अभी सीट न आपने हमारा बात उप चुनाओं में नहीं माना इसलिए आपको यह ऐसा देखना पड़ा तो यह भाविश के लिए भी है और रहा बात वो ट्रांसपर का तो मैं बता दू आपको कि कनहिया जो थे इससे पहले जब भी बिहार आये थे वो किसी दल से नहीं जुड़े हुए दल से जुड़कर बेगुसराय में चुनाओं लड़े एक उनकी स्टुडेंट वाली छवी थी जो स्टुडेंट राजनती का जो पार्टी होता है उसी से जुड़े हुए थे तो चुनाओं जब लड़ने के लिए पार्टी से आए तो बिहार में जाती समीकरण बहुत तो अब यह सेकुलर जो वामदल जो हत्य समाजवादी निताब नहीं रहें कनहिया कनहिया जो हब कॉंग्रेसी हो और उपर से भूमियार हो गए तो इसमें यह सोचना बेकार है कि बिहार में लिखा हुआ है कि यहां पर जो है कि बेटी और वोट लोग अपने जात वाले को कभी भी तो उस चसमें से नहीं देखना होगा अब दूसरे चसमें से देखना होगा और एक और प्रसंद कर अपने उठाया था कि वहार में रहेंगे की नहीं रहेंगे देखिए चुनाओ है चुनाओ से 7-8 दिन पहले वो आते हैं आकि इतना लरका ललकार दियें आपने आपको जोईन किये हुए एक महीना लगबग हो गया आप कहां बिहार में है उसमें आप फिर से उसके बाद चुनाओ फट्म होगा तीस तारी के बाद आप कहां रहेंगे इसका भी कोई गारंटी नहीं है आप बिहार के किसी विपदा में नहीं आए बिहार छोड़िए दे देश विरोधी जो कारिक्रम हुआ था जे निव में उससे उनका नाम उचला है कोई अच्छे चीज के लिए नहीं उचला है और बहुत बड़ा एक वर्ग है भुमियारों का जो कनहिया को देखना नहीं चाहता है क्योंकि उनके फेमस होने का सिर्फ वही जो तरीका है वो आरोप लगा हुगा है देश विरोधी जो भावना भलकाने का उसकी अधार पर जनम हुगा और भुमियार समाज कभी भी देश विरोधी को एक्सेप्ट नहीं करती है और यही कारण रहा कि बेगु सराय में भुमियारों नहीं वोट नहीं दिया तो यह सबसे बड़ा करता है देश द्रोही होने का दाग सेडिशन का चार्ज उनके ऊपर लगा था उसको काटने का भी प्रयास कर रहे थे और भुमिहार समाज को लुभाने के लिए कई दफा उन्होंने कहा कि बिहार में सबसे लंबे समय तक राज किये सिर्किष्ण बाबू उसके बाद को उस वह भी फैक्टरी बहुत काम किये थे और दलीतों को देवघर के मंदिर में प्रवेस करवाना हो उसके बाद आफको जमीन का जो मामला था जो दलीतों का पास नहीं था वह वह जमिदारी परताज उसको खतम कराते हैं तो कई काम करते हैं सिर्किष्ण बाबू तो कहीं नही कि यह संदेज देना चाह रहे हैं अगर कॉांग्रेस की सत्त आती है तो मुक मंत्री Gobierno उसको कुछे साथ नाम यही मनेंदार नीति रहा तो कैसे इन्होंने अपना वीचारधारा को जो है इतना बदल लिया और एक बात और मैं बता दूँ कि देखिये तेश्वी जो भी है तेश्वी जो है बिहार में बिहार के लिए करते हैं बिहार के लिए लड़ते हैं भाले वो कुछ समय नहीं रहे वो अलग बात है लेकिन यहां पर उनकी एक पहचान है उनके फॉलोवर हैं उनका अपना एक पिताजी का द्वारा ही है दिया ही सिध्यान्त है जिसको आज तको फॉलो कर रहा है लेकिन कनहिया तो अपने जीवन में दो साल के अंदर में यू टर्न मात चुके हैं तो ये जो पहले इनके लिए सोसा आप ही बताईए कि आप पिछडों किरायिती की बात क हैं कि कनहिया के साथ पिछड़े जा सकते हैं स्रीक्रिस्न बाबु का नाम लेंगे ये और उनका महिमा मंदन करेंगे तो इससे तो पिछडों पर वोट का जो है यह अपने आपको जब भुम्यार भी दिखाएंगे आप और आप सोचेंगे पिछडों का भी वोट ले हैं और तेस्वी आदों इनको एक बार पटकनी दे चुके हैं आपने ही बताया कि बेगु सराय में तन्वीर हसन को इन्हों ने खड़ा किया और बुरा हार हारे वहां से कनहिया जो है एदम बुरी तरीके से हारे और फ्रस्टेशन यह रहा कि यह बिहार छोड़के भाग ग हैं देखिए यह केवल जो हैं बस बोलने वाले हैं बोलने के अलावा कुछ नहीं करते हैं गार के सिर्फ जो है ये देश्विरोधी काम कियें उसके बोल के जो है अपना ये के और संतुष्टों का जो वर्ग था जो मोधी सरकार से नफरत करता उनका सहानवूती वट्रे लेकिन अब कॉंग्रेस में आये हैं और बिहार में और आप ही देखिए ना कि कैसे लोग इन पर वि खिलाफ हो गए आज क्या हुआ कि आरजडी इनको सीट नहीं दिया तो दोनों के खिलाफ हो गए तो बताइए एक जो इस्थिर्ता जो है वो तो इनमें नहीं हो सकता है कॉंग्रेस में अगर दोनों सीट हार जाते हैं और बात में यह भी हो सकता है कि लेफ्ट में इनका घर कॉंग्रेस में क्या वन्सवाद नहीं है वकिस मुह से बोले कि राहुल गान्धी ने हम जैसों को भी जगा दिया हर एक जो है कि इससे इंकार कर सकते हैं कि कॉंग्रेस से वो परधान मंतरी देश के बन सकते हैं ये बोल सकते हैं क्या देखिए कनहिया जो है वो उनका जो है पुझा फ्यूचर जो है फेलियोर है और उनकी पहचान जो है लेफ्ट से बनी हुई थी लेफ्ट की विचारधारा से बन बात को बहुत सही कहा आदेश पूरी ने देखिए तेजस्वी आदव का एक वर्ग है जो उनके पिता जी के द्वारा बनाए हुए वोटर्स है वह उन्हीं को वोट करेंगे कल मेरी एक बात हो रही थी एक SBI ब्रांच के प्रोविजनर आपसर है खाटी लालुवादी कह सकते हैं उन्हें आप बहुत सिक्षित बेच्ची से ग्रेजुएशन है उनका मास्टर्स है उन्होंने वह यही बोल रहे थे कि हम जब वोट देने जाते हैं तो हमें ना सड़क द तो वह समाज का वोट नहीं लेने जा रहा है और कॉंग्रेस किसके चहरा पर वोट मिलेगा अगर कॉंग्रेस की हम मौजूदा 2021 के आज की तारीक की बात करें तो कॉंग्रेस बीजेपी के बात नरेद मोदी है वोट उनको मिल जाएगा बिहार में कोई नहीं हो मोदी आएं कर पाते हैं कितना बिहार में टिकते हैं जमीन पर काम करते हैं जिला प्रखन में घूंते हैं लोगों से संपर्क करते हैं इस पर निर्फर करेगा कि आने वाले भविस में 2024 का लोग सबाहो 2025 का विधान सबाहो यह आगे की जो राजनिती होगी बिहार की उसमें कनहिया कितना खुद को इस्टाइबलिस कर पाते हैं अगर फिर भागे दिल्ली फिर चले गए दिल्ली और वहां से खाली ट्वीट करेंगे स्टेट्मेंट देंगे कोई भविस्य नहीं है कनहिया का बिहार में टिकेंगे तो ही शायद इनका कोई भविस्य होगा जो उनको नहीं पसंद करता है और उसका आवाज बने थे ये गाली देते थे टीवी पर सब जगा खड़ा होकर और जो एक होता है न कि आप किसी से जलते हैं और उसको कोई गाली देना बला हो तो आप उसको सुनना पसंद करते हैं बस इससे ज़्यादा इनकी कोई भूमिका नहीं है यह कहीं भी चल जाएं तेकिये आर जे डी जो है जैजडियू है बिजेपी है या कोई भी रेक्ट पैदा ही से उसे भूमियार कभी कुछ भी हो जाएं वह देश विरोधी को कभी एकसेप्ट नहीं किया और बेगु सराय के चुनाओं में उन्होंने ये गोसित कर दिया कि आप कितना भी योग है कितना भी कुछ करने वाले हैं लेकिन देश के खिलाफ आप बोलेंगे तो हमारा समर्थन आपके लिए जीरो रहेगा हम आपके तरफ देखने तक नहीं जाएंगे और जहारा बात दिने यहां पर खूब अच्छेश सुनाएंगे जुम्ले कहानी इसको गाली देंगे उसको गाली देंगे फिर इस तरीको टिकट कर गया होगा इनका बापसी का तो सिर्य तोर पर देखे तो दोस्त का दोस्त हो जाता है और दुसमन और दुसमन दोनों मिलकर फिर साथ आज वही कहानी है और इनके साथ वही घटा एक असंतुष्ट वर्ग था, मोधी सरकार के और वही असंतुष्ट वर्ग इनके साथ जुनाख और धीरे धीरे, इनकी publicity पुटे देस मे फैली, जैसे हारदिक पटेल और जिगनेस मिवानी की publicity गुजरात से निकल कर सामने आई, तीनों नेता एक ही तरह के राजनीत के उपज हैं एक ही तरह के आंदोलन के उपज हैं अब सबसे बड़ी बात यह होगी कि बिहार में वोट की राजनीत रोटी और बेटी की भी होती है अब आने वाले दिनों में देखना होगा कि ये कितना इसको सत्त कर पाते हैं क्योंकि त की शुरुआत की थी और तेजस्वी आदो आज तक इस बात को सत करते हैं कि वोट की जो राजनीत है रोटी बेटी की चलती है और इसी अधार पर बिहार की भी राजनीत चलती है और जिस तरह कर जिस तरीके से इन्होंने बताया कि आने वारे दिनों में उनका टिकट भी कट कर आवोगा तो सबसे बड़ा सवाल उनके लिए यही होगा कि क्या बिहार में चुनाओ के भाद वो कहां रहते हैं बिहार में झाहिए कि स्द dong की राजनीत करते हैं और उनका आगेका ये जिन होगा कॉंग्रेस उनको कहां देखती है सबसे बड़ी बात यहोगी और बिहार में खासरकर कांगरेस उनको कहा देखती है क्योंकि बिहार में अगर कंगरेस उनको लाएगी तो बिहार का एक बड़ा सपोर्टर तो वो उनके सालब पर नहीं जाएंगी और यह परिनाम आएगा उसके बाद ही सब कुछ साफ हो पाएगी अभी तो यह महावनाई जताई जा रही हैं आने वाले दिनों में दो तारीक को जो परिनाम आएगा हम आपको बताएंगे आप बन रही हमारे साथ बहुत बहुत धन्यवाद